आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने Redmi या फिर Mi के फ़ोन से किसी को मैसेज सेंड कर रहे हैं और यहाँ पर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आ जाती है, फेल्ड यानी कि Message failed आपका शो होता है यहाँ पर और मैसेज सेंड नहीं होता है आपके फ़ोन से, तो ये प्रॉब्लम क्यों आती है, कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने से पहले आपको दो से तीन चीज़ों को चेक करना होगा। जैसे कि अगर आप किसी गलत नंबर पर मैसेज सेंड कर रहे हैं तो इस टाइप की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। यानी कि अगर आपका यहाँ पर जिस नंबर पर आप मैसेज सेंड कर रहे हैं वो नंबर गलत होगा तो इस टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है। सेकंड आपको चेक करना है अपनी सिम के नेटवर्क, जिस सिम से आप मैसेज कर रहे हैं अगर उस सिम के नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम होगी तो इस टाइप की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। थर्ड आपको चेक करना है अगर आपकी सिम में एसएमएस पैक नहीं है, बैलेंस नहीं है, रिचार्ज नहीं है, तो ये ज़रूर आप चेक कर लीजिए, इस वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। और उसके बाद आपको ये सब चीज़ें ठीक करने के बाद, चेक करने के बाद यहाँ पर अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद सेटिंग्स में आकर नीचे स्क्रॉल करके ऐप्स का एक ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करके मैसेजेस मिलेगा जिस पर आपके फ़ोन के मैसेजेस आते हैं, तो यहाँ पर आप ऊपर सर्च कर सकते हैं, तो इस टाइप से आपको मिलेगा। तो इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, ओके करिए। क्लियर डेटा पे क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। ऐप परमिशन में जाकर उसके बाद सारी परमिशंस को ऑन कर दीजिए इस टाइप से, और उसके बाद बैक आ जाइए। ये पेज अगर आपको नहीं मिलेगा तो मैसेजेस पे क्लिक करके ऐप इन्फो पे क्लिक करके आप इस पेज पर आ सकते हैं। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी ठीक नहीं होगी तो सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर ऐप्स में जाकर सिस्टम ऐप सेटिंग्स में जाकर यहाँ पर मिलेगा मैसेजिंग, इस पे क्लिक करके थोड़ा सा वेट करिए और नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा यहाँ पर एक ऑप्शन एडिशनल सेटिंग्स, इस पे क्लिक करके आपको मिलेगा नीचे स्क्रॉल करके शॉर्ट मैसेज सर्विस सेंटर, इस पे क्लिक करिए। जिस सिम से प्रॉब्लम आ रही है उस सिम पर क्लिक करिए। हो सकता है ये नंबर आपका गलत होगा तो आपको नेट या फिर क्रोम पर सर्च करना होगा, तो आपको सर्च कर लेना होगा क्रोम ब्राउजर में जो आपकी सिम है वो टाइप करके, जैसे कि जियो, एयरटेल, वोडाफोन जो आपकी सिम है, एसएमएस सेंटर नंबर, उसके बाद अपना स्टेट और सर्च करने के बाद जो नंबर आएगा वो कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करके ओके कर दीजिए और आपकी प्रॉब्लम उसके बाद ठीक हो जाएगी। अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लीजिए। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी ठीक नहीं होगी तो आपको अपनी सिम के कस्टमर केयर से कांटेक्ट करना होगा, तो कस्टमर कांटेक्ट से आपको हो सकता है सॉल्यूशन मिल जाएगा।
और उसके बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू कर लीजिए और रीस्टार्ट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।